हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. इस वीडियो में जो टॉपिक हम Study करने जा रहे हैं वो है Motion Study का मतलब गति अध्ययन। इसका मीनिंग क्या है? It refers to the study of the movements. ये मूवमेंट्स की एक Study है। कौन से मूवमेंट? लिफ्टिंग, जैसे मान लो हमने कोई चीज उठाई, पुटिंग ऑब्जेक्ट, कोई चीज मान लो हमने रखी है, सिटिंग हमारे बैठने की, पोजीशंस चेंज करने की, तो ये इन्हीं मूवमेंट्स को लेकर एक Study है। इस Study को जब किया गया था तो कैमरे का प्रयोग किया गया, इंप्लॉइज की मूवी बनाई गई। मूवी बनने के बाद यह देखा गया इंप्लॉइज जिस काम को आधे घंटे में या एक घंटे में कंप्लीट कर सकते थे वही काम उन्होंने पांच से छह घंटे में पूरा किया, क्योंकि काम के दौरान वो कुछ ऐसी अनावश्यक हरकतें मतलब अननेसेसरी मूवमेंट कर रहे थे जो उनको नहीं करने चाहिए थे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए ये मार्कर यहां पे रखा है, इस मार्कर को पहले मैं उठा के यहां रखूं, फिर यहां रखूं, फिर यहां रखूं, फिर मैं इसको यहां पे पहुंचाऊं। तो मैंने क्या किया, बीच में अनावश्यक मतलब अननेसेसरी मूवमेंट किए हैं। करना क्या चाहिए मुझे, मार्कर को सीधा उठा के यहां रख देना चाहिए एक ही स्टेप के अंदर। तो इसी तरह से Frank and Lilian Gilbreth, Frank and Lilian Gilbreth इस Study के अंदर मुख्य भागीदार रहे हैं। उन्होंने एक Study की, Motion Study की। उन्होंने ये चीज बहुत ध्यान से देखी कि एक मिस्त्री एक ईंट को लगाने में 18 बार हरकतें कर रहा था। कितनी हरकतें? 18 बार। बीच में से कुछ हरकतें, कुछ मूवमेंट उसके ऐसे भी थे जो अननेसेसरी थे। उन्होंने जब Study की तो Study के बाद जब उसको समझाया तो उसने वही काम 18 मूवमेंट्स में ना करके 5 मूवमेंट में या कुछ दशाओं में 2 मूवमेंट में करना भी स्टार्ट कर दिया। मतलब जो काम वो 18 मूवमेंट में पूरा कर रहा था वो काम अब 5 मूवमेंट में और कुछ कंडीशंस में वो 2 मूवमेंट में भी वही काम पूरा कर रहा था। मतलब Motion Study के अंदर अगर हम ध्यान से देखें तो हम 3 प्रकार के मूवमेंट करते हैं। पहला वो मूवमेंट जो प्रोडक्टिव होते हैं, फिर वो मूवमेंट जो इंसिडेंटल होते हैं, तीसरा होता है अनप्रोडक्टिव मूवमेंट। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको Study की बात करता हूं। हम Study करने के लिए बैठते हैं, 4 घंटे हमने Study की, 4 घंटे में से हमने फोकस होकर, कंसंट्रेट होकर हमने 1 घंटा Study की, सिर्फ 1 घंटा, तो मैं कहूंगा वो प्रोडक्टिव Study है। पढ़ाई करते हुए आपका मोबाइल गिर गया मान लो, या कुछ और इंसिडेंट हुआ, तो मैं कहूंगा कि वो इंसिडेंटल मूवमेंट है। पढ़ाई करते हुए आप मोबाइल उठाकर बैठ गए, आपने अपना 2 घंटा वेस्ट किया, तो मैं कहूंगा कि वो अनप्रोडक्टिव टाइमिंग है। मतलब Motion Study से हम अपने मूवमेंट्स को अगर Study करें, मूवमेंट्स को अगर ध्यान से देखें, तो उसमें से हम देख सकते हैं कि कितना टाइम हम प्रोडक्टिव काम कर रहे हैं, कितना टाइमिंग हमारा इंसिडेंट्स में चला गया और कितना टाइम हमारा अनप्रोडक्टिव कामों में चला गया, जिससे कुछ भी रिजल्ट निकलकर नहीं आने वाला।
तो जब ये Study की गई तो इंप्लॉइज को क्लियरली इंस्ट्रक्शंस दिए गए कि ये वाला जो मूवमेंट है इसको तुम्हें एलिमिनेट करना होगा। ये एलिमिनेट करने की बात की गई है, इंसिडेंटल मूवमेंट को कम से कम करने की बात की गई है। फिर अगर ये दोनों हम फोकस कर लेते हैं तो डेफिनेटली हमारा जो काम होगा वो प्रोडक्टिव हो पाएगा। जिस पर्पस के लिए हम बैठे हैं, जिस पर्पस के लिए हम काम कर रहे हैं, वो पर्पस हमारा बहुत जल्दी पूरा हो पाएगा। Motion Study का टारगेट क्या है? Motion Study का टारगेट ये है, काम में तेजी लाना। जो Study हम चार घंटे में करते हैं, अगर हम उस Study को ध्यान से करें तो वही Study हम एक घंटे में भी कंप्लीट कर सकते हैं। पर फिर भी हम क्या करते हैं, हमारा काम यहाँ पर या यहाँ पर ज्यादा वेस्ट हो जाता है। तो Motion Study scientific management का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और इस Study को करने के अंदर फ्रैंक एंड लिलियन गिलब्रेथ का बहुत बड़ा हाथ है।